जब नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री थे, सीबीआई के डायरेक्टर थे आलोक वर्मा जी, उनके पास राफेल की जांच चल रही थी, राफेल की फाइल उनके पास थी, राफेल के मामले में वो शुरुआत कर सकते थे जांच की, और इसी के कारण उनको जबरन नियमों और कानूनों को ताक पर रखकर सीबीआई का दफ्तर सील करके उनको वहां से निकाल के बाहर किया गया, हटाया गया, और आज तक मुझे जो जानकारी है उनके पेंशन की मंजूरी नहीं हुई।
नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का आज की बड़ी खबर में। और बड़ी खबर की शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की नकली डिग्री से। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इन दिनों फंसे हुए हैं और उसकी सबसे बड़ी वजह है कि उनके पास जो डिग्री है वो पूरी तरीके से फर्जी है। इसी मुद्दे पर कांग्रेस पार्टी हो या आम आदमी पार्टी, तमाम पार्टी के नेताओं ने सबूतों के आधार पर यह दिखाया कि कैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की डिग्री में इतने बड़े-बड़े फर्जीवाड़े देखने को मिले हैं। अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की डिग्री नकली है, फर्जीवाड़े से बनाई गई है, तो क्या पीएम मोदी की संस-, उनकी भी संसद सदस्यता चली जाएगी? क्योंकि पीएम मोदी के पास डिग्री जो है वो नकली है। और ऐसे में विपक्ष का यह कहना है कि जो प्रधानमंत्री पढ़े लिखे नहीं है तो उनका जो संसदीय सीट है या जो उनकी सांसदीय है उसको छीन लेना चाहिए, क्योंकि कुछ ऐसे ही राहुल गांधी के साथ हुआ। जब राहुल गांधी ने अडानी के मुद्दे पर खुलकर बोलना शुरू किया तो उनकी संसदीय सीट छीन ली गई। तो ऐसे में क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की संसदीय जो सीट है उस पर खतरा मंडरा रहा है? और 2024 के चुनाव से पहले अगर संसद की सीट उनके हाथ से निकल जाती है या उनकी सांसदी ही खत्म हो जाती है तो क्या ये भाजपा के लिए सबसे बड़ा सबक होगा? हालांकि इस मुद्दे पर संजय सिंह का एक बड़ा बयान सामने आया है। अपने दर्शकों को हम लगातार, अ, ये दिखाते हैं कि कैसे संजय सिंह ने खुलासा करके इस पूरे मुद्दे पर कहीं ना कहीं बवाल खड़ा कर दिया। देखिए रिपोर्ट।
प्रधानमंत्री जी को यह बताना चाहिए कि जो कांग्रेस ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन है, सीबीआई, जो उन्होंने खुद कहा था कि उनकी सरकार को तबाह करने के लिए, उनकी सरकार के खिलाफ षड्यंत्र के सबसे बड़े औजार के रूप में सीबीआई का इस्तेमाल किया जा रहा है, उस समय माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने भी कहा था सीबीआई सरकार का तोता बन गया है। और आज उसी तोते को अपने इशारे पर नचाने का काम भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी कर रहे हैं। और यह बात मैं इसलिए भी कहना चाहता हूं कि जब से सीबीआई का गठन हुआ तब से लेकर आज तक एक उदाहरण आपको नहीं मिलेगा, एक उदाहरण जिसमें सीबीआई के डायरेक्टर के दफ्तर को सील कर दिया गया।
यह काम कब हुआ? यह काम हुआ 2018 में, जब नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री थे, सीबीआई के डायरेक्टर थे आलोक वर्मा जी, उनके पास राफेल की जांच चल रही थी, राफेल की फाइल उनके पास थी, राफेल के मामले में वो शुरुआत कर सकते थे जांच की, और इसी के कारण उनको जबरन नियमों और कानूनों को ताक पर रखकर सीबीआई का दफ्तर सील करके उनको वहां से निकाल के बाहर किया गया, हटाया गया, और आज तक मुझे जो जानकारी है उनके पेंशन की मंजूरी नहीं हुई।
ये रिपोर्ट आपने देखी जिसमें संजय सिंह ने कई बड़े खुलासे कर दिए और देखिए सीधे सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि संजय सिंह के इस खुलासे से आज मोदी सरकार फंस गई है। आज भाजपा के पास उनके सवाल का जवाब नहीं है, लेकिन जो फर्जीवाड़ा निकलकर सामने आया है, क्या वाकई ये माना जाए कि इस फर्जीवाड़े से ये तो साफ हो गया है कि पीएम मोदी ने अभी तक देश की जनता को तो मूर्ख बनाया ही, लेकिन विपक्ष और तमाम जितने भी अगर बात करें सरकारी एजेंसी या फिर चुनाव आयोग, उनको भी मूर्ख बनाने का काम किया। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।